दोस्तों, सनी देओल ने गदर टू की सक्सेस के बाद जब से सफलता का स्वाद दूसरी बार चखा है, तब से उनके पास फिल्मों की लंबी लाइन है। सनी ने अपना नया प्रोजेक्ट का अनाउंस किया है, जिससे उनका तेलुगु में भी डेब्यू होने जा रहा है। इस फिल्म के लिए सनी देओल ने तेलुगु सिनेमा के मास फिल्में देने वाले चर्चित डायरेक्टर गोपीचंद मालिनेनी से हाथ मिलाया है। फिल्म को एस डी जी एम बताया जा रहा है, जो सनी देओल और गोपीचंद के नाम को मिलाकर बन रही है। गदर टू के धुआंधार कामयाब होने के बाद सनी देओल ने बॉलीवुड में ऐसा कमबैक किया है कि लोग सालों तक याद रखेंगे। इस तगड़ी सक्सेस के सीने पर सवार सनी देओल के पास कई फिल्मों की लंबी लाइन है, मगर अब सनी अपने स्टारडम को एक लेवल और ऊपर ले जाने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, सनी देओल ने अपना नया प्रोजेक्ट अनाउंस किया है, जिससे उनका तेलुगु में डेब्यू होने जा रहा है। सनी देओल ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए इस फिल्म का अनाउंस किया है, जिसके कैप्शन में लिखा है, देश की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म के लिए तैयार हो जाइए। पोस्ट में बताया गया है कि सनी देओल इस फिल्म में लीड रोल में नजर आएंगे। वहीं इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे गोपीचंद मालिनेनी। फिल्म में सनी देओल के साथ rocket boys fame Regina Cassandra और सैयामी खेर भी काम कर रही हैं। फिल्म के मुहूर्त की तस्वीरें सामने आई थी, जिसमें सनी देओल दोनों एक्टरों के साथ खड़े थे। गोपीचंद मालिनेनी तेलुगु सिनेमा के मास डायरेक्टर में से एक हैं। दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको जानकारी दे दूं कि सनी देओल की SDGM बहुत बड़े पैमाने पर बनाई जाने वाली फिल्म है। फिल्म से जुड़े अभी कई सारे बड़े एक्टरों का नाम खुलना बाकी है। फिलहाल सनी देओल अपने अदर प्रोजेक्ट में बिजी हैं, इसके बाद वो SDGM पर काम शुरू करेंगे। दोस्तों, अगर सनी देओल के वर्क फ्रंट की बात करें तो वह गदर टू की शानदार कामयाबी के बाद आमिर खान के प्रोडक्शन में बनने वाली फिल्म 1947 में भी काम कर रहे हैं। इसी बीच वो एक और फिल्म सफ़र का शूट भी निपटा चुके हैं। इसके अलावा सनी देओल के खाते में और भी कई सारे बड़े प्रोजेक्ट हैं। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें और सनी देओल की आने वाली फिल्म और सनी देओल की आने वाली फिल्म SDGM से जुड़े सभी अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें।